हेलो साथियों, नमस्कार। मैं हूं Dr. Lokesh Bali, स्वागत करता हूं आप सभी का। आज साथियों हम जानने वाले हैं कि अगर आप एनटीए नेट के एग्जाम को पास करते हो और आप Assist-, assistant professor बनते हो या फिर आप associate professor बनते हो या फिर आप professor बनते हो तो आपकी सैलरी क्या होने वाली है। बहुत ही संक्षिप्त वीडियो है, लेकिन इस वीडियो में point to point, cut to cut मैं आपको समझा दूंगा कि आज का जो सेवन जो वेतन आयोग लगा हुआ है उसके अनुसार क्या सैलरी मिलती है assistant professor को और associate professor को या फिर प्रोफेसरों को क्या सैलरी प्यारे साथियों दी जाती है, क्या सैलरी मिलती है। मैं आपको बतला दूं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। यहां पर एक बेल आइकॉन आएगा, उसको भी प्रेस कर लेना। मैंने यहां पर आप सभी लोगों के लिए देखो, आ, पीएचडी से संबंधित पूरी, आ, प्लेलिस्ट बना रखी है, बेस्ट बुकों से संबंधित प्लेलिस्ट बना रखी है, कौन-कौन से कोर्स अच्छे होते हैं उनके बारे में प्लेलिस्ट बना रखी है। आप जाओ प्लेलिस्ट पर जाकर अलग-अलग प्रकार के वीडियोज यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और आप में से कितने लोग हैं जो assistant professor बनना चाहते हैं वो एक बार नीचे कमेंट्स करके अपनी हाजिरी लगा दीजिए अपने सब्जेक्ट के साथ। आपको क्या करना है कमेंट्स में, आपको ये बतलाना है कि आप अगर, अ, professor बनना चाहते हैं तो वो, अ, नीचे कमेंट्स कर दीजिए, साथ के साथ अपना सब्जेक्ट भी लिख दीजिए कमेंट में, और उसके बाद में आपने नेट जेआरएफ पास किया है या नहीं किया है, ये तीन चीज कमेंट्स करके मुझे बतला दीजिए। इसके अतिरिक्त आपका कोई और सवाल हो तो वो भी कमेंट्स कर देना, मैं आगे आने वाले वीडियोज में उन सभी चीजों को शामिल करूंगा और आपको गाइड करूंगा कि आप अपने सब्जेक्ट में कैसे professor बन सकते हो। ठीक है, अब हम करते हैं शुरुआत। प्यारे साथियों, मेरा नाम जैसा कि आप सभी को पता है Dr. Lokesh Bali है। मैं अपनी सैलरी स्लिप भी इसमें आपको दिखाकर बताऊंगा ताकि आपको आइडिया यहां पर हो जाएगा। चलिए साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2 नवंबर 2017 को 7th पे कमीशन आया था। जो पहले की जो सैलरी थी उसको यहां पर बढ़ा दिया गया था। क्या है साथियों, यहां पर 7th पे कमीशन आया था, उसी के अनुसार ही मैं आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूं। चलिए एक एक चीजों को समझ लेते हैं, एचआरए वगैरह को भी समझ लेंगे कैसे कैसे चीजें आती हैं। साथियों तीन प्रकार से, अ, professor बनते हैं। सबसे पहले तो इस चीज को जानो। सबसे स्टार्टिंग पर बनता है assistant professor. क्या बनता है? assistant professor बनता है। उसके बाद में associate professor बनता है और फिर जाकर professor होता है। ध्यान रहे, सबसे पहले assistant professor बनता है इंसान, फिर associate professor में प्रमोट होता है और फिर जाकर वो professor जाकर बनता है। ठीक है, ये तीन चरण है professor बनने के। अब इन तीनों चरणों में एक फैक्टर बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो है ए पी आई स्कोर।
जी हाँ, एपीआई स्कोर के आधार पर ही आपकी सैलरी कम या ज्यादा होगी, इसका निर्णय किया जाता है। आइए अब हम रिवाइज पे पर बात कर लेते हैं। जो रिवाइज पे हुई है ये ऑफिशियली डेटा है, पहले वाली पे ये थी, अब की रिवाइज पे ये है। वर्तमान में जब मैं ये वीडियो 2022-23 में जब ये वीडियो बना रहा हूं उस समय वर्तमान में साथियों सैलरी ये है। देखो, अगर आप नेट पास करके जेआरएफ पास करके Assistant Professor बनते हैं तो आपके लेवल 10 में काउंट किया जाएगा। आपको किसमें किया जाएगा? आपको लेवल 10 में आपको काउंट किया जाएगा। अब जो लेवल 10 की जो सैलरी है ना साथियों, सत्तावन हजार सात सौ प्लस एच आर ए है। एच आर ए का मतलब जो हाउस रेंट जो मिलता है, जैसे दिल्ली में रहने वालों को 28% मिलता है, जैसे स्टेट की राजधानी में रहने वाले को उससे कम मिलता है, डिस्ट्रिक्ट में रहने वालों को मिलता है। आपको पता ही है, मैंने एच आर ए तो आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो कमेंट्स कर दो, एच आर ए के बारे में वीडियो बना दूंगा। यानी कि आपको मेट्रो सिटी का एच आर ए ज्यादा होता है, जैसे कि अगर राजधानी में रह रहे हो, किसी राजधानी में, राजधानी मतलब स्टेट की राजधानी में रह रहे हो तो वहां थोड़ा एच आर ए कम मिलता है, या किसी स्टेट के डिस्ट्रिक्ट में रहे तो वहां एच आर ए थोड़ा कम मिलता है। चलिए, पहले जो इस समय एच आर ए लगा करता था 30%, 20% और 10% लगा करता था, लेकिन इस एच आर ए को यहां पर अब खत्म कर दिया है और इस एच आर ए की जगह 24%, 14% और 8% कर दिया गया। देखो, अब यहां पर आप देख रहे होंगे कि ये भी साथियों Assistant Professor की सैलरी है। अब आपके मन में सवाल आएगा, गुरुदेव ये भी Assistant Professor की सैलरी है, ये भी Assistant Professor की सैलरी है, ये और ये भी Assistant Professor की सैलरी है। अब ये तीन सैलरी क्यों से हो रही है बता देता हूं। देखो, यहां पर आपने गौर किया होगा कि यहां पे है लेवल 10, यहां पे है लेवल 11 और यहां पर है लेवल 12। यहां पर क्या है कि मान लो कोई फ्रेशर स्टूडेंट है जिसने एमए किया है प्लस नेट पास किया है और वो सहायक professor बन गया है, तो वो लेवल 10 में शामिल रहेगा, तो सत्तावन हजार प्लस एच आर ए उसकी बेसिक सैलरी रहेगी शुरुआत के मंथ की। लेकिन मान लो उसके बाद उसने कोई बुक पब्लिश करवा दी है ना, पीएचडी कर ली, तो उनका प्रमोट हो जाएगा वो लेवल 11 और उसकी सैलरी हो जाएगी अड़सठ हजार प्लस एच आर ए। अब मान लो उसके बाद में उसने बहुत सारे जर्नल लिखे, आर्टिकल लिखे और उसके एपीआई स्कोर काफी अच्छा हो गया। अब एपीआई स्कोर क्या होता है, अगर इसकी जानकारी नहीं है आप लोगों को तो आप नीचे कमेंट्स करके बता देना, मैं डिटेल्ड में एक वीडियो बना दूंगा। वैसे मैं आपको बता दूं एपीआई स्कोर का मतलब होता है कि जब आप अकेडमिक में आ, आपकी परसेंटेज अच्छी हो या फिर आपने डिग्रियां ज्यादा कर रही है, जैसे किसी ने पीएचडी कर रखा है तो सीधे सीधे 30 अंक एपीआई में जुड़ जाते हैं, किसी ने फर्स्ट डिवीजन एमए कर रखा है तो उसके 10 अंक जुड़ जाते हैं। तो एपीआई का मतलब होता है आपका अकेडमिक स्तर क्या है। हाँ, एपीआई को बढ़ाने का तरीका है अच्छी बुक बुक लिखो, जर्नल्स में पेपर पब्लिश करवाओ, पीएचडी करो, इससे अपना एपीआई स्कोर बढ़ता है। ठीक, ये चीज हमको समझ लग गई।
तो इस प्रकार से जब आप assistant professor रहोगे तो वहाँ पर जो आपकी मैक्स टू मैक्स सैलरी होने वाली है वो होने वाली, मैं एक सैलरी स्लिप भी दिखाऊँगा, अभी थोड़ा वेट करो, सैलरी स्लिप भी दिखाऊँगा। यानी अस्सी हजार प्लस एच आर ए, लगभग एक लाख के लमसम आपको एच आर ए वेच आर ए मिला मिलू के यहाँ पर सैलरी assistant professor की हो जाती है। assistant professor के बाद में बनते हैं associate professor. अब associate professor कैसे बनते हैं? associate professor में एक तो आपके assistant professor से डायरेक्ट आपका promotion हो सकता है। अगर आपने कहीं पर किसी विश्वविद्यालय में assistant professor के आधार पर पढ़ाया है और आप दूसरी विश्वविद्यालय में अप्लाई करते हैं तो वहाँ आप associate professor बन सकते हो। यानी assistant professor बनने के लिए आपको न्यूनतम अर्हता चाहिए और एसोसिएट बनने के लिए आपको थोड़ी सी योग्यता बढ़ानी पड़ती है। यहां पर जो सैलरी है साथियों, एंट्री लेवल जो पे है साथियों, वो इकतीस एक लाख इकतीस हजार प्लस एच आर ए है, ठीक है। और यहां पर जो professor की जो सैलरी है साथियों, लेवल चौदह में आ जाएगा, ये एक लाख चौवालीस हजार प्लस एच आर ए है। यानी कि professor की जो सैलरी शुरुआत में मिलती है लगभग दो लाख रुपए के आसपास मिलेगी, लेकिन धीरे धीरे आपकी सीनियरिटी बढ़ती जाती है। नीचे की अगर पीडीएफ में अगर देख पाओगे नीचे, जैसे जैसे आपकी सीनियरिटी बढ़ती जाती है आपकी 2.50 लाख इतनी सैलरी भी साथियों हो सकती है, यानी कि ढाई लाख रुपए तक आपकी सैलरी बढ़ सकती है। यानी कि ये कह सकते हैं कि एक professor की जो सैलरी होती है वो ढाई से तीन लाख के बीच में हो जाती है चलते चलते। हाँ, ये भी डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे professor हो, किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हो या फिर किसी स्टेट यूनिवर्सिटी में हो या फिर देश के मेट्रो सिटी है जैसे चेन्नई हो गया, बॉम्बे हो गया, दिल्ली हो गया, अगर वहां हो तो आपको एचआरए ज्यादा मिलेगा, इसका मतलब आपकी सैलरी भी ज्यादा हो जाएगी। लेकिन बेस पे है ना, ये आपको इस समय स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। अधिक जानकारी के लिए बेस पे को मैंने यहाँ पर भी अलग-अलग प्रकार से डिवाइड कर रखा है, आप वीडियो को पोज करते हुए इस चीज को समझ लो। अगर मैं ज्यादा समझाऊँगा इसको तो फिर आपको पे स्केल भी दिखानी है, वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। ये इसको आप पोज करके इस पर एक बार देख सकते हैं। मेरे पास एक सैलरी स्लिप है, आपको देख सकते हो, कुछ जरूरी चीजें मैंने यहाँ पर हटा दी हैं। ये है साथियों assistant professor की सैलरी स्लिप है, ठीक है। assistant professor की सैलरी यहाँ पर अस्सी हजार छह सौ तिरपन दिखा रखी है, जो बेसिक है, प्लस आपको इसमें एच आर ए भी इंक्लूड हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसमें? एच आर ए भी प्यारे साथियों इंक्लूड हो जाएगा। ध्यान रहे जो मैंने लेवल टेन की बात की थी आपसे, वो है लेवल टेन की सैलरी, यानी कि करके एक लाख रुपए के आसपास यहाँ पर आपको सैलरी मिल जाएगी। अब यार एक लाख रुपए वही कम नहीं होते हैं। बेसिक कितना चलता है? छियासठ हजार आठ सौ इनका बेसिक है, और जिसमें इनके अलाउंस मिला है ग्यारह हजार, स्पेशल कुछ अलग मिला है वो इनका मिला है, पी एफ ई एफ इनका भी मिला नहीं है क्योंकि वो साल के अंत में मिलता है। ऐसे करके अस्सी हजार छह सौ छप्पन प्लस एच आर ए इनको सैलरी वैलरी मिल जाएगी साथ। तो इस प्रकार से पूरे सैलरी का गणित होता है। आप कैसे professor बनोगे इसके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं अपने चैनल पर ही, और मैंने खुद ने कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का अनुभव प्राप्त है मुझे। तो आप जाइए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर विभिन्न विभिन्न प्रकार के वीडियोज आपको देखने को मिलते हैं। मैं हमेशा हायर एजुकेशन को ही टारगेट लेकर चलता हूँ। ठीक है साथियों, बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। हाँ, अपने विचार जरूर लिख देना और अगर लाइक करना भूल गए हो तो लाइक जरूर से कर दीजिए। Thank you guys, love you all. Screen पर आपको कोई एक वीडियो दिख रहा होगा, उस वीडियो पर क्लिक करके आप जरूर से देख लीजिएगा। Thank you.